कहानी, संघर्ष की एक अद्भुत यात्रा। बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से गांव में तीन दोस्त रहते थे, राहुल, अनीता और सुमित। ये तीनों बचपन से ही एक दूसरे के अच्छे दोस्त थे और हमेशा एक दूसरे की मदद करते थे। एक दिन गांव में एक बड़ा आयोजन हुआ, जिसमें गांव के सबसे कठिन पहाड़ी रास्ते को पार करने का चुनौतीपूर्ण काम था। यह रास्ता बहुत खतरनाक था और उसे पार करने के लिए शारीरिक ताकत, मानसिक साहस और निरंतर संघर्ष की आवश्यकता थी। गांव के बुजुर्गों ने इस चुनौती को स्वीकार करने के लिए तीनों को प्रेरित किया। राहुल ने कहा, मैं इस रास्ते को पार करने के लिए तैयार हूं, क्योंकि मुझे अपने गांव का नाम रोशन करना है। अनीता ने भी हिम्मत दिखाई और कहा, मुझे यकीन है कि मैं इसे पार कर सकती हूं, क्योंकि मुझे कभी हार मानने की आदत नहीं है। सुमित ने भी उत्साह के साथ कहा, मैं भी ये रास्ता पार करूंगा और अपने सपनों को पूरा करने के लिए इस संघर्ष को स्वीकार करता हूं। तीनों ने मिलकर तैयारी शुरू की। यात्रा के पहले दिन वे अपनी यात्रा पर निकल पड़े। रास्ता बहुत कठिन था। घने जंगल, ऊंचे पहाड़ और खतरनाक झरने थे। राहुल ने अपनी ताकत का इस्तेमाल करते हुए सबसे पहले पहाड़ की चढ़ाई शुरू की। अनीता अपनी बुद्धिमत्ता से हर मुश्किल रास्ते को हल करने की कोशिश करती थी, जबकि सुमित अपने धैर्य और आत्मविश्वास से सभी परेशानियों को पार करने का प्रयास करता था। समय के साथ राहुल की शारीरिक ताकत कम होने लगी। वह रास्ते में एक स्थान पर गिर पड़ा और उसकी चोटें इतनी गहरी थीं कि उसे वहां से वापस लौटना पड़ा। अनीता ने आगे बढ़ने की कोशिश की, लेकिन रास्ता और कठिन होता गया और उसकी मानसिक स्थिति भी कमजोर पड़ने लगी। वह थक कर रुक गई और नजदीकी गांव में लौट आई। अब सिर्फ सुमित ही बचा था। वह थक चुका था, लेकिन उसने अपने उद्देश्य को याद करते हुए संघर्ष जारी रखा। उसकी आंखों में आशा और साहस की चमक थी। कई दिनों की कठिन यात्रा के बाद सुमित ने आखिरकार उस कठिन पहाड़ी रास्ते को पार कर लिया। जब वह गांव वापस आया तो सभी लोग उसकी साहसिक यात्रा की सराहना करने लगे। सुमित ने साबित कर दिया कि जब तक कोई हार नहीं मानता, तब तक संघर्ष और मेहनत का कोई महत्व नहीं होता। उसका संघर्ष ही उसकी जीत का कारण बना। कहानी का संदेश: संघर्ष कठिन हो सकता है, लेकिन जो कभी हार नहीं मानते वही असल में विजेता होते हैं।